Good morning students. Students, आप लोगों का Mehta Digital Classes में स्वागत है। स्टूडेंट्स, हमने लास्ट वीडियो में आपके जो चैप्टर नंबर टेन है जीवों में श्वसन, उसके तीन टॉपिक कंप्लीट कर लिए थे। फर्स्ट टॉपिक में हमने ये पढ़ा था कि जीव किस प्रकार से श्वसन करते हैं, श्वसन क्या होता है, श्वसन के टाइप क्या होते हैं, ठीक है, हम श्वास कैसे लेते हैं, ठीक है। आज हम टॉपिक पढ़ेंगे कि हम उस श्वसन में बाहर क्या निकालते हैं, ठीक है। हमारा टॉपिक नंबर फोर है कि हम उच्च श्वसन में बाहर क्या निकालते हैं। देखो, इसमें हम क्रियाकलाप टेन पॉइंट सिक्स में देखेंगे, कोई पतली स्वच्छ परखनली लीजिए जिसमें हम कॉर्क लगा हो। कोई भी अब ये क्रियाकलाप करने ये करने के लिए, ये प्रयोग करने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले हम एक स्वच्छ परखनली लेते हैं जिसमें क्या लगा हो, कॉर्क लगा हो। यदि परखनली उपलब्ध ना हो तो परखनली उपलब्ध ना हो तो प्लास्टिक की बोतल भी क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं, ठीक है। परखनली में थोड़ा सा ताज़ा बना चूने का पानी ढालिए। जो परखनी हमने ली है उसमें क्या करते हैं, ताज़ा थोड़ा सा ताज़ा बना हुआ चूने का पानी डालते हैं। प्लास्टिक के एक स्ट्रो या नली को परखनली में इस प्रकार ढालते हैं कि चूने के पानी में डूब जाए, ठीक है। जब स्ट्रो के द्वारा धीरे धीरे चूने के पानी में फूंक मारते हैं, जैसे ten diagram ten point eight में दिखाया गया है, क्या चूने के पानी में कोई परिवर्तन होता दिखाई देता है क्या? इस प्रयोग के द्वारा हम ये एक्सपेरिमेंट करते हैं कि हमने एक परखनली ली है, ठीक है, इसके अलग प्लास्टिक की बोतल लेते हैं, परखनली में क्या करते हैं, थोड़ा सा चूने का पानी क्या करते हैं, मिक्स करते हैं। फिर क्या करते हैं, इसके बाद प्लास्टिक के एक नली को परखनली में इस प्रकार डालते हैं कि जो आसानी से वो क्या करे, जो चूने का पानी है उसमें डूब जाए। इसके बाद हम स्ट्रो द्वारा धीरे धीरे चूने के पानी को क्या करते क्या करते हैं, फूंक मारते हैं। तो आप क्या इसमें क्या आइडेंटिफाई करेंगे, क्या हमें जो चूने का पानी था उसमें कुछ परिवर्तन, कुछ चेंजेस हमें दिखाई देते हैं क्या? क्या आप इस अध्याय में, अध्याय सिक्स में दिए गए अध्ययन के आधार पर भी समझा सकते हैं। देखो स्टूडेंट्स, ये जो डायग्राम दिख रहा है आपको टेन पॉइंट एट में, उस श्वसित वायु को चूने के पानी पर प्रभाव। हमने क्या लिए, एक टेस्ट ट्यूब ली है, ठीक है, उसमें क्या किया हमने, थोड़ा सा ये क्या है, चूने का पानी है, ठीक है, और ये क्या है, एक परखनली है जिसको हम बोलते हैं स्ट्रो। इसके द्वारा देखो इस ल-, ये लड़की क्या करी, इस थोड़ा धीरे धीरे इसमें क्या करी है, फूंक मारी है, तो ये जो पानी है उसमें हमें क्या दिखाई देता है, थोड़ा बहुत इसमें डिफरेंट दिखाई देता है, थोड़ा बहुत इसमें हमें परिवर्तन दिखाई देता है।
देखो क्या होता है, अंत श्वसित और उच्छ्वसित वायु में ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड का क्या है, प्रतिशत दिया हुआ है। देखें बात करें हम किसका, अंत श्वसित वायु। अंत श्वसित वायु का मतलब होता है जो हमारा फेफड़ा होता है उसमें क्या होती है, दो प्रकार से हम वायु को करते हैं, एक होती है अंत श्वसित वायु, एक होती है उच्च श्वसित वायु। देखो फेफड़ों में जो 21% ऑक्सीजन होती है O2, वो क्या होती है, अंत श्वसित वायु के अंदर आती है। इसके अलावा zero point zero four percent carbon dioxide जो क्या होती है, सी ओ टू, जो एक क्या है, विषैली गैस होती है। इसके बाद हम बात करें किसकी, उच्च श्वसित वायु की क्या होती है, देखो कितनी है, सोलह पॉइंट फोर परसेंट ऑक्सीजन होती है, ओ टू होती है, किसमें, उच्च श्वसित वायु में। इसके अलावा हम बात करें किसकी, four point four percent carbon dioxide क्या है, सी ओ टू। तो क्या होता है, हम उस श्वसन के दौरान, उस श्वसन के दौरान क्या करते हैं, जब वायु बाहर की तरफ निकालते हैं तो सोलह पॉइंट एट परसेंट ऑक्सीजन जाती है बाहर और चार पॉइंट चार परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड। जबकि अंतःश्वसित वायु में हम क्या लेते हैं, इक्कीस परसेंट ऑक्सीजन फेफड़ों में लेते हैं and zero point zero four percent carbon dioxide को अंदर लेते हैं। देखो हम क्या उत्सर्जित करते हैं, क्या क्या हम केवल कार्बन डाइऑक्साइड को उत्सर्जित करते हैं अथवा इसके साथ गैसों के मिश्रण को भी उत्सर्जित करते हैं, ठीक है। इसके अलावा भी क्या होता है, कुछ गैसों का मिश्रण भी होता है, जैसे सी ओ टू क्या है, एक गैस है, कार्बन डाइऑक्साइड है, है जो एक विषैली गैस होती है जिसको हम क्या करते हैं, बाहर रिमूव करते हैं। आपने यह भी देखा होगा कि अगर आप दर्पण के आगे उत्सर्जन उच्छ्वास छोड़ते हैं तो आपकी इसकी सतह धुंधली दिखाई देती है। और अधिकतर ये किस मौसम में दिखाई देता है, सर्दियों के मौसम में। क्या करें, अगर हम अपने मुख की भाप को किसी दर्पण के सामने या फिर <clears throat> कोई भी स्क्रीन है उसके पास अप, अपन बोले तो अपनी जो मुँह की भाप होती है, ठीक है, सब वो क्या होती है, उससे वो जो दर्पण की जो सतह होती है वो क्या दिखाई देती है, हमें धुंधली दिखाई देती है। ये किसके कारण होता है, ये नमी के कारण होता है। जल के ये बिंदु कण कहाँ से आते हैं, इसके बारे में हम डिस्कस कर चुके कि हमारे जो उस श्वसन के दौरान मुँह में दर्पण पर हम पा, पास कुछ भी वायु छोड़ते हैं तो हमें वो क्या होती है, नमी के कारण वो सतह क्या दिखाई देती है, धुंधली दिखाई देती है। अगला टॉपिक है आपका अन्य जंतुओं में श्वसन, ठीक है, हमने मानव श्वसन की बात कर ली है। मानव का जो श्वसन तंत्र है किस प्रकार से मानव श्वसन करता है। इसके बाद बात करते हैं हम अन्य जंतुओं में श्वसन। कुछ एनिमल्स हैं उनमें श्वसन कैसे होता है, उनमें श्वसन का क्या प्रोसेस है। हाथी, शेर, गाय, बकरी, मेंढक, छिपकली, सर्प और पक्षी आदि जंतुओं में की वक्ष गुहाओं में मनुष्य की भांति फेफड़े होते हैं। इन एनिमल्स में भी क्या होते हैं, जैसे मनुष्य में मनुष्य में क्या होते हैं, वक्ष गुहा होती है किसके लिए, ठीक है, मनुष्य में फेफड़े होते हैं श्वसन के लिए, वैसे उनमें भी फेफड़े पाए जाते हैं वक्ष गुहाओं में। जीव श्वसन कैसे करते हैं, क्या उन उनके भी मनुष्य के फेफड़ों जैसे ही श्वसन अंग होते हैं क्या, आइए पता करते हैं। ये स्टूडेंट्स कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं कि उनमें भी क्या होते हैं, श्वसन अंग पाए जाते हैं जिनके द्वारा वो श्वसन प्रोसेस कंप्लीट करते हैं। तो सबसे पहले हम उन एनिमल्स में किसकी बात करते हैं, कॉकरोच की बात करते हैं कि कॉकरोच के शरीर के जो पार्श्व भाग होते हैं उसमें क्या पाए जाते हैं, छोटे छोटे छिद्र होते हैं और जो कॉकरोच होता है वो उन्हीं छिद्रों के द्वारा श्वसन प्रोसेस कंप्लीट करता है। अन्य कीटों के शरीर में इस प्रकार के छिद्र होते हैं, ये छिद्र श्वास कहलाते हैं। इन्हीं छिद्रों के द्वारा ये एनिमल श्वसन करते हैं, जिसे हम जो डायग्राम दे रखा है टेन पॉइंट नाइन उसमें देखेंगे। कीटों में गैस के विनिमय के लिए वायु नलिकाओं का जाल बिछा होता है। ठीक है, जो हम श्वसन करते हैं उनमें गैसों की जो विनिमय होता है उसके लिए विभिन्न जो वायु जाल होता है वो होता है। ठीक है, जो क्या कहलाते हैं, श्वास प्रणाली या वातक कहलाते हैं। ऑक्सीजन समृद्ध वायु श्वास रंध्रों से श्वास नली में जाकर शरीर के ऊतकों में क्या होती है, विसरित होती है। क्या होती है, जो कॉकरोच होता है उसमें छोटे छोटे जो छिद्र पाए जाते हैं उनके द्वारा श्वास लेता है, जिनको हम श्वास प्राण भी बोलते हैं। और ऑक्सीजन समृद्ध वायु श्वास रंध्रों से क्या करती है, शरीर के ऊतकों में विस्तृत होती है, फैलती है और शरीर की प्रत्येक कोशिका में क्या करती है, पहुंचती है। शरीर की जो प्रत्येक कोशिकाओं में होती है ये ऑक्सीजन शरीर की प्रत्येक कोशिकाओं में पहुंचती है। इस प्रकार कोशिकाओं से कार्बन डाइऑक्साइड श्वास नालों में आती है और श्वास रंध्रों से बाहर निकल जाती है। श्वास नाल अथवा श्वास प्रणाली केवल कीटों में ही पाए जाते हैं। तो आप बात करते हैं किसकी, श्वास नाल की या श्वास प्रणाली की, तो ये ओनली किस में पाए जाते हैं, कीटों में ही पाए जाते हैं। जंतुओं के अन्य समूह में ऐसी व्यवस्था नहीं पाई जाती है। ठीक है, जंतुओं में ये संरचना नहीं पाई जाती, जबकि कीटों में श्वास नाल या श्वास प्रणाल प्रेजेंट होते हैं।
हम बात करते हैं किसकी, देखो अब केचुए की, कि केचुआ किस प्रकार से श्वसन करता है। हमने कॉकरोच के बारे में तो डिस्कस कर लिया है कि कॉकरोच के ऊपर एक जालनुमा छिद्र होते हैं, उन्हीं छिद्रों के द्वारा वो श्वसन करते हैं। केचुआ कक्षा छः के अध्याय नौ में आपने पढ़ा था कि केचुआ अपनी त्वचा से श्वसन करते हैं। केचुए की त्वचा स्पर्श करने पर आर्द्र और श्लेष्मीय प्रतीक होती है। आपने कभी स्पर्श करके देखा होगा जो केचुआ होता है उसकी जो इस त्वचा होती है, स्किन होती है, वो क्या करती है, हम जब उसको स्पर्श करके देखते हैं तो वो आर्द्र और श्लेष्मीय हमें प्रतीक होती है। इसमें से गैसों का आवागमन आसानी से होता है। तो आपको कोई पूछे कि जो केचुआ होता है उसमें गैस होती है ओ टू व सी ओ टू, ठीक है, उनका आदान प्रदान कैसे होता है, तो हम बात करते हैं कि केचुए की जो स्किन होती है उस पर आर्द्र एक आर्द्र और श्लेष्मीय प्रतीक होते हैं, उनमें ही गैसों का आदान प्रदान होता है। यद्यपि हम बात करें किसकी, मेंढक में भी मनुष्य की भांति फेफड़े होते हैं। जो मनुष्य होते हैं उन मेंढक में भी मनुष्य की भांति फेफड़े पाए जाते हैं, तथापि वे अपनी ही त्वचा से श्वसन करते हैं जो आर्द्र और श्लेष्मीय होते हैं। तो हम बात करें मेंढक भी अपनी ही त्वचा के द्वारा क्या करता है, श्वसन प्रोसेस कंप्लीट करता है। अब बात करते हैं किसकी, जल में श्वसन। कुछ ऐसे एनिमल्स भी हैं, ठीक है, जो जल द्वारा भी श्वसन प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं। क्या हम जल में श्वसन कर सकते हैं, क्या क्या जीवित रह सकते हैं? ऐसे अनेक जीव हैं जो जल में रहते हैं, वह जल में ही श्वसन कैसे करते हैं। कुछ जीव ऐसे भी हैं जो जल से ही जीवित रहते हैं और जल में ही क्या करते हैं, श्वसन प्रोसेस कंप्लीट करते हैं। आपने कक्षा छः में पढ़ा था कि मछलियों में क्लोम या गिल पाए जाते हैं, ठीक है, मछलियों में क्या पाए जाते हैं, क्लोम या गिल पाए जाते हैं। क्लोम जल में धुली ऑक्सीजन का उपयोग करने से उनकी सहायता करते हैं, ठीक है। क्लोम त्वचा की बाहर, त्वचा के बाहर निकले होते हैं। आप सोच रहे होंगे कि क्लोम किस प्रकार से श्वास में सहायता करते हैं। ये किसका है, मछली का डायग्राम है। मछलियों में श्वसन अंग के लिए विभिन्न प्रकार के क्या पाए जाते हैं, ये क्या होते हैं, क्लोम होते हैं। और मछली इन्हीं क्लोम द्वारा क्या करती है, श्वसन प्रोसेस कंप्लीट करती है। देखो क्लोम में रक्त वाहिनियों के लिए, क्लोम में रक्त वाहिनियों की संख्या क्या होती है, अधिक होती है, जो गैस विनिमय में सहायता करती है। जो क्लोम होता है उसमें जो विभिन्न प्रकार की जो रक्त वाहिनियाँ हैं उनकी संख्या अधिक होती है, जो किसमें हेल्प करता है कि जो गैसों का आदान प्रदान होता है उसमें हेल्प करता है।